में आप सबकी सलामती हो। हमारे लिए आज की तिलावत मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील, उसका पच्चीस बाब, पहली तेरह आयात मुक़द्दसा। उस वक्त आसमान की बादशाही उन दस कंवारियों की मानिंद होगी जो अपनी मशलें लेकर दूल्हा के इस्तकबाल को निकलीं। उनमें पांच बेवकूफ़ और पांच अक्लमंद थीं। जो बेवकूफ़ थीं उन्होंने अपनी मशलें तो ले लीं मगर तेल अपने साथ ना लिया। मगर अक्लमंदों ने अपनी मशलों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। और जब दुल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँगने लगीं और सो गईं। आधी रात को धूम मची कि देखो दुल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। उस वक्त वो सब कंवारियाँ उठकर अपनी मशलें दुरुस्त करने लगीं। और बेवकूफ़ों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हमको भी दो, क्योंकि हमारी मशलें बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफ़ी ना हो, बेहतर है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मूल ले लो। जब वो मूल लेने जा रही थीं तो दुल्हा आ पहुंचा और जो तैयार थीं वो उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गईं और दरवाज़ा बंद हो गया। फिर वो बाकी कंवारियाँ भी आईं और कहने लगी, ए खुदावंद, ए खुदावंद, हमारे लिए खोल दो। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं तुमको नहीं जानता। बस जागते रहो, क्योंकि तुमको उस दिन को न, क्योंकि तुम उस दिन को ना जानते हो और ना उस घड़ी को। इंजील मुक़द्दस के वसीला से हम सब की ख़ताएँ मुआफ़ की जाएँ। ऐ मसीह तेरी सताइश हो।
अज़ीज़ मोमिनीन, सुबह खैर। मैं brother Asad Bernard, Christ the King Major Seminary Karachi से आज की तिलावतों पर रोशनी डालने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज खुदावंद यसू मसीह अपने शागिर्दों को एक तमसील सुनाते हैं कि आसमान की बादशाही उन दस कंवारियों की मानिंद है जो अपनी चराग लेकर दुल्हा से मिलने को निकलती हैं। उनमें से पांच बेवकूफ़ और पांच अक्लमंद हैं। मेरे अज़ीज़ों, इल्म इलाहियात की ज़ुबान में इसको एस्केटोलॉजिकल पैराबल भी कहा जाता है, यानी ये तमसील हमें इल्मुल आखिरत के मुतालिक हमारी मदद करती है ताकि हम अपनी आखिरत को संवार सकें। इस तमसील में दस कंवारियाँ उन दुल्हनों की तरफ इशारा करती हैं जो शादी के लिए दुल्हा के आने का इंतज़ार करने के लिए दुल्हन के घर जाकर यहूदी रवायत की पैरवी कर रही थीं। ये तमसील उन चंद तमसीलों में से एक है जो खुदावंद यसू मसीह ने ख़ुद बताई हैं, जो हमारी मसीही ईमानी ज़िंदगी में ख़बरदार और होशियार रहने में हमारी मदद करती है। जैसा कि तमसील आगे बढ़ती है, हमें बताया जाता है कि जैसे ही दुल्हा को ताख़ीर होती है और दुल्हन सो जाती है तो जागने पर बेवकूफ़ के पास अपने चिरागों के लिए तेल नहीं थे और उन्हें कुछ और लेने के लिए दूर जाना पड़ा। जब वो वापस आए तो उन्हें मालूम हुआ कि दुल्हा पहले ही आ चुका था और दरवाज़ा बंद था। उन्होंने फिर दस्तक दी और कहा कि खुदावंद हमारे लिए दरवाज़ा खोल, लेकिन उनके पास जवाब आया, मैं तुमसे कहता हूँ कि मैं तुम्हें नहीं जानता, और वो शादी की तकरीब से महरूम रह जाती हैं। मेरे अज़ीज़ो, रवायती तौर पर तेल को खैरात के ज़ुमरे से भी समझा जा सकता है। पैगाम सादा है, जब हम जन्नत में अपने रब से मिलने की तैयारी करते हैं तो ये दावा करना काफ़ी नहीं कि हम मसीही हैं। हमें अपने ईमान से खैरात का अच्छा फल भी पैदा करना चाहिए। ईमान का नतीजा खैरात की सूरत में होना चाहिए, वरना ये सच्चा ईमान नहीं है। मेरे अज़ीज़ो, इस तमसील को संजीदगी से लेना चाहिए। हमें अपनी ज़िंदगियों की जांच पड़ताल ख़ुद बाकायदगी से करनी चाहिए कि क्या खैरात के हवाले से हम बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं या नहीं। जब हम अपनी ज़िंदगियों का बाकायदा जायज़ा लेते हैं तो हमें इस बात पर गौर करना है कि क्या मैं खैराती कामों की तरफ इशारा करते हुए अपनी ज़िंदगी पर गौर कर सकता हूँ। खैरात ज़िंदगी में हमारी तरजीहात पर मबनी नहीं है। ये इस बात पर मबनी नहीं है कि आप क्या करना चाहते हैं। खैरात हमेशा बेलौस होती है और बग़ैर दिखावे के होती है। यह हमेशा दूसरों की भलाई की खातिर की जाती है, ना कि दूसरों को शर्मिंदा करने की खातिर। मेरे अज़ीज़ो, आपकी ज़िंदगी में कितना सदका जारिया है, ये हम सब ने अपनी ज़िंदगियों पर गौर व खौज़ करना है। यसू ने यह तमसील वाज़ेह तौर पर बताई क्योंकि वो बहुत से लोगों से वाकिफ़ था जो खुदा पर ईमान का दावा करते थे, लेकिन खुदा की मोहब्बत में ज़िंदा नहीं रहते थे। आज इस आला दावत पर गौर करते हुए हमें अपने आप से सवाल करना है कि क्या मैं खुद गर्जी और कुर्बानी की बजाय खुद गर्जी को तरजीह देता हूँ? क्या मैं हकीकी मानों में गरीब और मस्किनों की मदद करता हूँ और उनसे खुदा की मोहब्बत का मुशाहिदा करता हूँ? इन सवालात का संजीदगी से जवाब हासिल करने की कोशिश करनी है। हमारे खुदावंद की तरफ से कही गई यह तमसील एक कहानी से कहीं ज़्यादा है। ये सच्चाई है और सच तो यह है कि कुछ लोग क़यामत के दिन अपने चिराग लेकर ज़रूरी और मुनासिब तेल के बग़ैर पहुँचेंगे और यकीनन फिर उनके लिए खुदावंद की मोहब्बत या खुदावंद की कुर्बत का दरवाज़ा शायद बंद हो जाए। हमारे प्यारे खुदावंद यसू मसीह ने अपनी ज़िंदगी से ख़ुद हमें सच्ची और बेलौस मोहब्बत दिखाई है। हमें भी इस दुनिया में खिदमत करने में हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। आमीन।